Hello everyone, good morning all of you. Welcome to my channel Exam Store. Exam Store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC से कुछ लेटेस्ट अपडेट आ रही है जो आपके सामने मैं पेश कर रहा हूं। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं UPSSSC इतना लेट लतीफ़ काम करता है। आप देख सकते हैं कि पाँच साल में भी, भी पूरी नहीं हो सकी है UPSSSC UP में आबकारी सिपाही की भर्ती। तो देख सकते हैं गाइस किस तरह जो है युवा बेरोजगार हो रहा है, क्योंकि पाँच साल बहुत ही ज़्यादा टाइम होता है किसी भी भर्ती को लेकर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लगभग पाँच साल कंप्लीट हो गए, लेकिन अभी तक जो है युवाओं को जो है भर्ती नहीं हो पाई है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जान लेते हैं गाइस। जितने भी लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे और बेल बटन पर क्लिक कर देंगे, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट स्टार्ट it. तो गाइस जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये जो खबर आई हुई है उड़ती हुई खबर हिंदुस्तान लाइव से 4 सितंबर 2021 को छः बज के तैंतालीस ए एम पे आई हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल लेटेस्ट खबर है। उत्तर प्रदेश में आबकारी सिपाही के 405 पदों पर वर्ष 2016 से शुरू हुई भर्ती प्रक्रिया आज तक पूरी नहीं हो पाई। तो गाइज आप देख सकते हैं कि 2016 में जो है ये वैकेंसी स्टार्ट हुई थी और 2021 भी आ चुकी है, अभी तक जो है ये भर्ती प्रक्रिया पूरी तरह से नहीं हो पाई। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 2016 में इन पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन प्रकाशित किया था। उसके बाद लिखित परीक्षा के बाद शारीरिक दक्षता के लिए उनचास सौ दो अभ्यर्थियों का चयन हुआ था। तो यहाँ पे देख सकते हैं कितने विद्यार्थियों का चयन हुआ था, तो उनचास सौ दो अभ्यर्थियों का चयन हुआ था। स्क्रीनिंग के बाद कुल बाईस सौ छाछठ अभ्यर्थियों का चयन किया गया। अब इन चयनित अभ्यर्थियों के साक्षात्कार होने की बारी है, यानी इंटरव्यू होने की बारी है। जानकारी के अनुसार अब 5 अक्टूबर से इन अभ्यर्थियों के साक्षात्कार की प्रक्रिया शुरू होने की तैयारी है। तो ये डेट आप याद रखिए। अब जो है जाके इसका जो है इंटरव्यू होने वाला है, वो भी कब से, 5 अक्टूबर से। इन बाईस सौ छाछठ अभ्यर्थियों में 615 जो है अनारक्षित वर्ग से हैं, 215 एससी से हैं और 13 एसटी से हैं और 1423 ओबीसी वर्ग के हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, जो टोटल बाईस सौ छाछठ कैंडिडेट हैं। खाली पद नहीं भरे जा रहे हैं, खाली पद नहीं भरे जा रहे हैं। प्रदेश के आबकारी महकमे के वर्ष 2011 में सिपाहियों के 400 पदों पर भर्ती की गई थी।
उसके बाद 2016 में 405 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला गया था और जिसकी प्रक्रिया आज तक पूरी नहीं हो सकी। मानकों के मुताबिक आबकारी विभाग के हर सेक्टर में चार सिपाही और दो हेड कांस्टेबल होने चाहिए। यानी जो मानक बनाया गया है उसके अकॉर्डिंग हर सेक्टर में लगभग चार सिपाही और दो हेड कांस्टेबल होने चाहिए। इस हिसाब से पूरे प्रदेश में पैंतालीस सौ आबकारी सिपाहियों की ज़रूरत है, मगर इस वक्त सिर्फ 1800 सिपाही कार्यरत है। हर साल 100 से 150 आबकारी सिपाही रिटायर होते जा रहे हैं, मगर उनके खाली पदों पर समय से भर्ती नहीं की जा रही है। प्रोन्नति भी नहीं हो पा रही है समय से, न कि प्रोन्नति भी समय से होती है। विभाग में कार्यरत कुछ आबकारी सिपाहियों के नाम न छापने की शर्त पर बताया कि वर्षों से उनकी मांग है कि फील्ड में तैनात सिपाहियों को हेड कांस्टेबल के बाद सब इंस्पेक्टर के पद पर भी प्रोन्नति मिलनी चाहिए, मगर उनकी यह मांग आज तक पूरी नहीं हो सकी। सिर्फ चीनी मिलों में तैनात एक सौ अट्ठावन सिपाहियों को ही सब इंस्पेक्टर पद पर प्रोन्नति मिली है। दो तीन साल तक मामले नहीं निस्तारित होते हैं। फील्ड में तैनाती की वजह से जहरीली शराब कांड होने पर सबसे पहले निलंबन की गाज जो है आबकारी सिपाही हेड कांस्टेबल पर ही गिरती है, जबकि ऐसे मामले में क्षेत्रीय थाने के पुलिसकर्मियों पर अक्सर कोई कार्रवाई नहीं होती है। होती भी तो छः महीने में उनके मामले निस्तारित कर बहाली हो जाती है, मगर आबकारी सिपाही हेड कांस्टेबल निरीक्षक निलंबित होते हैं, दो से तीन साल तक उसके मामले निस्तारित नहीं होते हैं। संजय भूसेरेड्डी ने कहा है कि आबकारी सिपाहियों के इन 405 पदों पर चयन की प्रक्रिया जल्द पूरी कर इनकी तैनाती के लिए हम प्रयास कर रहे हैं। उम्मीद है कि बहुत जल्द यह भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और अभ्यर्थियों की तैनाती हो जाएगी। सिपाहियों में कुछ ही के पास है राइफल। अवैध शराब बनाने और बेचने वालों से निपटने के लिए इन सिपाहियों में से कुछ ही के पास राइफल है, जिन्हें रखने के लिए जिला आबकारी अधिकारी कार्यालय में कोई शस्त्रागार नहीं है। न ही इन सिपाहियों के पास सीयूजी मोबाइल फ़ोन है। आज भी इन सिपाहियों को फील्ड में गश्त के लिए साइकिल भत्ता मिलता है, जबकि ज़रूरत हर सेक्टर में एक चार पहिया वाहन की है। मगर मौजूदा समय में जिले में एक चार पहिया वाहन जिला आबकारी अधिकारी के पास और एक अनुबंध पर ली गई गाड़ी से काम चलाया जा रहा है। तो गाइस देख सकते हैं ये जो है कैसी हालत है आबकारी सिपाहियों की, किस तरीके से बेचारे जो है काम कर रहे हैं। उसमें भी कोई भी दोष पाए जाने पर आबकारी सिपाहियों को निलंबित भी कर दिया जा रहा है। तो इस वीडियो में बस यही जानकारी मिल पा रही है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।